दिन बर एक अजीब सी बेचेनी बनी रहने लगी थी पहले जहाँ वो घंटों तक पढ़ लेती थी अब आदे घंटे में उसका कॉंसेंट्रेशन लूज हो जाता है अरे हमारी तो श्रीमत भगवत गीता में ही एंग्जाइटी का पूरा डिस्क्रिप्शन है दो exercises जो आपकी anxiety के दौरान help करेंगी नमस्ते दोस्तों आज की इस वीडियो में हम डिस्क्रस करेंगे पूजा नाम की लड़की की case history जिसमें हम देखेंगे कि anxiety disorders दिखते कैसे हैं anxiety disorders और stress का आपस में relation ये क्यों होते हैं ये क्या होते हैं श्रीमत भगवत गीता में एंग्जाइटी का उलेक, इनका ट्रीटमेंट, आयूर वेद में एंग्जाइटी डिसॉर्डर्स और कुछ एक्सेसाइजेज जो एंग्जाइटी के दौरान हमारी मदद कर सकती हैं पूजा नाम की एक 18-19 साल की एकदम आइडिया लड़की थी, पढ़ने में बेस्ट, स्पोर्ट्स में भी आगे, बच्चो और बड़ों की खोब रिस्पेक्ट करती थी, सब कुछ एकदम बढ़िया चल रहा था, कोई टेंशन ही नहीं थी, लेकिन जहां पहले उसकी नियन र मेरे के भार गया है, और उससे थोड़ी सी जादा देर हो गई, तो सीधे, अरे कहीं उसका एक्सिडेंट तो नहीं हो गया होगा, कहीं उससे कोई उठा के तो नहीं ले गया होगा, या फिर मेरे फ्यूचर का क्या होगा, क्या मेरी जॉब लग पाएगी, और अगर नहीं ल कान मैसुस होती थी कि लाग चायने पर भी वो पढ़ नहीं पाती थी छोटा भाई और उसके मम्मी तो उससे बात करने में भी डरने लगे थे क्योंकि वो हर चोटी-चोटी बात पर इतना चिड़-चिड़ आने लगी थी कि उससे बात करना तक मुश्किल हो गया था पूरे शरीर में कहीं न कहीं दर्द बनाई रहता था अब वो अपनी पढ़ाई ठीक से नहीं कर पा रही थी जब घरवालों ने देखा कि उसकी पढ़ाई पर आने लगी है तब वो तुरंत उसे डॉक्टर के पास लेके गए डॉक्टर ने पूरी हिस्ट्री सुनकर उसे एक साइ करने की बिमारी हो रही है घर वाले लेकिन इसे तो कोई टेंशन की बात ही नहीं और चोटी मोटी बातों का तो यह टेंशन लेती भी नहीं है इस पर साइकाइट्रिस ने कहा कि साइकाइट्रिक इल्नेस जैसे की एंग्जाइटी डिसॉर्डर्स डिप्रेशन होने के लिए किसी टेंशन का होना जरूरी नहीं है यह किसी को भी हो सकती है हाँ, अक्सर ये बिमारियां टेंशन के कारण बाहर जरूर आ जाती है लेकिन टेंशन इनके होने का मुख्य कारण नहीं है पूजा, फिर मुझे क्यों होई है ये बिमारी मेरी फ्रेंट तो मुझसे कहीं ज़्यादा टेंशन लेती है उसे क्यों नहीं हुई इस पर साइकाटरिस ने कहा कि ये बिमारिया बहुत सारे फैक्टर्स पर डिपेंडेंट होती है जैसे कि आपका जेनेटिक्स आपका इंवार्मेंट आप कैसे इंवार्मेंट में पले बड़े है आपका बशचपन कैसा बीता है आपके life experiences कैसे है आपके hormones के level कैसे है आपके vitamins के level कैसे है और भी बहुत सारी कई छोटी छोटी बातों का dependent होती है किसी का दिमाग भारी tension को काफी ज़्यादा सेहन कर सकता है लेकिन किसी कदिमाग छोटी छोटी बातों से ही उलच जाता है इसमें किसी particular इंसान की कोई गलती नहीं होती है पूजा, इसमें होता क्या है exactly, psychiatrist हमारे brain में cortex, striatum और thalamus के बीच में एक circuit होता है जिसे cortico, strato, thalamocortical या CSTC loop भी कहते हैं नाम important नहीं है, काम important है इसका काम होता है, थोड़ा वो सोचना समझना और छोटी मोटी चीज़ों का थोड़ा वो tension लेना लेकिन अगर यही tension बहुत ज्यादा बढ़ जाए या CSTC loop over activate हो जाए तो फिर ये एक बिमारी बन जाती है और उसके कारण anxiety के symptoms आने लगते हैं इसमें हमारी brain के inhibitory neurotransmitters मतलब ऐसे neurotransmitters जो की neurons की activity को कम करते हैं जैसे कि serotonin, GABA, इनका level काफी कम हो जाता है वहीं ऐसे neurotransmitters जिनके कारण neuron की activity कई ज़्यादा बढ़ जाती है मतलब की excitatory neurotransmitters जैसे कि norepinephrine, glutamate, इनका level काफी ज़्यादा बढ़ जाता है in short, neurons ज़्यादा ही activate हो रहे हैं जिनके कारण एक ही एक बात, एक ही एक thought गोल, गोल, गोल आपके दिमाग में घुमती रहती है जिसे worry कहते हैं और साथ ही साथ amygdella, जो की हमारे brain के fear के लिए responsible होता है मतलब की डर के लिए responsible होता है वो और उसके सारे circuits भी over active हो जाता है तो जो भी बात आपके दिमाग में गोल, गोल गुमती रहती है वो इस fear के साथ associate होकर एक negative thought बन जाती है जैसे कि अगर thought आई, कि यार मुझे अज दो topics पढ़ना है तो ये thought बार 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 दिमाग में गूमती रहेगी और फिर ये डर के साथ में associate हो जाएगी कि अरे, अगर मैं सिर्फ दो-दो topics ही करूँगा तो मेरा course कैसे खतम होगा course खतम नहीं हो पाएगा, तो मैं exam में क्या लिखूँँगा exam में ने लिखूँँगा तो fail हो जाओँगा fail हो जाओँगा तो मेरे career का क्या होगा पूजा, लेकिन मुझे ही क्यों psychiatrist, किसने कहा ये जिर्फ तुम्हे ये worldwide 5% से भी जाधा लोगों को है और सिर्फ इंडिया के इंडिया में ही 4 करोड से जाधा लोगों को है और ये इंडिया के नंबर्स तो बहुत ही कम है क्योंकि जाधतर लोग तो इलाज के लिए जाते ही नहीं है उन्हें लगता है कि अगर हम psychiatrist के पास में गए तो हम पर mental patient का tag लग जाएगा अरे हमारी तो श्रीमत भगवत गीता में ही anxiety का पूरा description है जिसमें अर्जुन जी को युद्ध के पहले ही anxiety होती है वो कहते हैं कि मेरा शरीर शिथिल हो रहा है मेरा मू सूक रहा है मेरे शरीर में कपकपी आ रही है मेरे रॉंग्टे खड़े हो रहे है मेरे हाथ से धनुष गिर रहा है मुझमें आप खड़े रहने की भी शक्ती नहीं रही है और फिर कृष्ण भगवान उनको समझाते हैं या फिर एक तरीके से उनकी साइको थेरेपी करते हैं अर्जुन जी को anxiety disorder नहीं था उन्हें सिर्फ उस टाइम के लिए anxiety हो रही थी जो की युद्ध के पहले तो नॉर्मल ही है तो ये सिर्फ तुमें नहीं हो रही है तो फिर मैं ठीक कैसे होंगी हमारे पास इसके कई सारे options है पहला option है psychotherapy जिसे की आम भाशा में counseling भी कहा जाता है इसमें patient से बात करके उसे क्या चीज़ें परिशान करती है उसके दिमाग में उलजन पैदा करती है उन छोटी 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 चीज़ों को भी बाहर निकाला जाता है और उन्हें सुलढाया जाता है दूसरा है pharmacotherapy यानि की medications इसमें patients को दवाईयां देकर ठीक किया जाता है ये दवाईयां आपके brain में जाती है और chemicals और उन affected brain areas पर काम करती है जैसे की SSRI, SNRI, NRI, benzodiazepines और भी कई सारी दवाईया तीसरा है lifestyle modifications इसमें आपकी sleep, food, exercise और बाकी आपके environment पर काम किया जाता है problematic चीज़ों को ठीक किया जाता है तो हम इन सभी चीज़ों को एक-एक करके या अलग-अलग combinations में यूज़ करके आपको ठीक कर सकते हैं पूजा, इसमें time कितना लगेगा? इस पर psychiatrist ने कहा brain एक ऐसा organ है जिसके पास cell division की capacity एकदम ना के बराबर होती है तो जहां दूसरे organs जैसे की अगर skin पर चोट लग जाए तो skin उन damaged cells को बाहर निकाल कर fake देती है और उनकी जगे नए cells बना लेती है लेकिन दिमाग ऐसा नहीं कर सकता उसे उनी cells को बार-बार repair करके काम चलाना पड़ता है जिसमें कम से कम कुछ महिनों का टाइम तो लगता ही है लेकिन दवाईयों की मदद से एक हफते या दस दिन में आराम की शुरुवात होने लगती है आयूर वेद में generalized anxiety disorder का जुडवा भाई है चितोद वेग, मानसिक दोश जैसे की तमस और रजस के कारण ये होता है और इसमें मनस्मृता वटा का, ब्रामी वटी और खास तोर से अश्वगंदा के काफी positive effects पाए गए हैं पूजा इन आंसर से satisfy होकर डॉक्टर की advice पर दवाई ले गई और psychotherapy के लिए आती रही दो weeks में ही उसके 90% symptoms में आराम आ गया और लगबग एक देड महीने में तो वो पूरी तरह ठीक हो गई उसके 3 महीने बाद उसके दवाई धिरे-धिरे withdraw करकर बन कर दी गई दो exercises जो आपकी anxiety के दोरान help करेंगी उनमें से पहली है diaphragmatic breathing diaphragmatic breathing में आप किसी भी चेयर पर आराम से बैट जाएए अपने हाथों को अपने सिर के पीछे रखिए और फिर उसके बाद में 4 सेकंड का rule याद रखिए इसका मतलब यह कि 4 सेकंड तक आपको गहरी सांस लेनी है जितनी हो सके उतनी फिर उसे 4 सेकंड तक hold करना है और फिर उसे पूरे तरीके से 4 सेकंड में छोड़ देना है और फिर 4 सेकंड तक hold करना है इस exercise में सबसे जादे इस बात का ध्यान रखें कि आपका जो पेट है वो आपकी छाती के comparison में ज्यादा फूलना चाहिए मतलब कि abdominal breathing करनी है आपको उस सबसे ज्यादा important है यह आपकी vagus nerve को stimulate करती है जो कि आपकी heart rate और आपकी breathing rate को कम करती है और आपकी पूरी की पूरी body को relax करवाती है दूसरी है जेकबसंस progressive muscle relaxation जिसे JPMR भी कहता है अगेन नाम important नहीं है इसमें आप किसी flat surface पर आराम से लेट जाएए अपने हाथों और पेरों को एकदम सीधा रखना है उसके बाद में अपने पेरों की उंगलियों को ऐसे एकदम tight mode लीजिए फिर उसे एकदम relax छोड़ दीज है ऐसा कम से कम 5 बार करने के बाद में उन्हें एकदम relax छोड़ दीजिए वैसा ही आपको अपने हर एक muscle group के साथ करना है मतलब कि अगर जैसे ही आपके पेरों की उंगलिया है तो ऐसा ही आपको अपनी पिंडलियों के साथ भी करना है अपनी thighs के साथ भी करना है फिर अपने हाथों, four arms, arms, shoulders, hips, back, अपने abdomen, chest, neck, sir और facial muscles के साथ भी करना है don't worry मैं इसका एक detailed video अपने चैनल पर डाल दूँगा कि इसे करते कैसे है और उसकी link इसके description box में रहेगी और आप मेरे साथ इसे कर सकते हैं इससे आपकी पूरी की पूरी body relax हो जाएगी जैसे कि किसे ने body massage कर द दिखिए stress जो होता है वो एक tennis ball की तरह होता है जिसके एक तरफ body है तो दूसरी तरफ brain जब brain से stress की tennis ball body के coat में जाती है तो वो body को भी affect करती है वैसे ही body से वापस आती है tennis ball और फिर brain को affect करती है तो अगर आपका brain stress में है तो आपकी body के muscles भी tight हो जाएगे और वहीं अगर signal जाएगा कि body के muscles tight हो रहे है इसका मतलब जरूर कोई ना कोई tension है तो फिर वो भी stress में आ जाएगा अब अगर हम इन दोनों tennis players में से किसी एक tennis player को हटा ले तो ball तो court के बाहर चली जाएगी और stress पूरी तरीके से खतम हो जाएगा तो अगर body relax हो गई तो फिर brain को लगेगा कि हाँ सब कुछ एकदम relaxed है अब खतरे की कोई बात नहीं अब डरने की कोई बात नहीं है तो फिर वो brain भी आराम से relaxed हो जाएगा तो दोस्तों आपने देखा कि पूजा को जब काफी time से तकलिफ हो रही थी तब किसी ने उस पर ध्यान नहीं दिया लेकिन जहां बात उसकी या mental disorders के उसके according art से भी ज़्यादा तरह के anxiety disorders है तो अगर आपको पूजा के symptoms में से कुछ symptoms या फिर आपको लगता है कि आपको किसी psychiatrist से एक बार check-up करवा लेना चाहिए तो बिलकुल भी हीच की चाहिए मत और अपनी help कीजिए and remember guys psychiatry is just neurology but at microscopic level तो इसका stigma अपने मन से हटाओ ओम शांती